तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जो अपना यूनिट फोर था ट्रांजैक्शन, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है schedule, ठीक है। तो अपन ने अभी तक ट्रांजैक्शन वाली यूनिट में अपन ने पढ़ लिया ट्रांजैक्शन क्या होते हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ मतलब एसिड प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो अब बात करते हैं स्टेट, स्टेट्स के बारे में डिस्कस हो गया था। अब इस वीडियो के अंदर अपन शेड्यूल्स पढ़ते हैं और नॉर्मली क्या होते हैं शेड्यूल्स और इसके जो टाइप्स हैं वो बात करते हैं। देखो शेड्यूल्स का मतलब ये है कि a series of operation from one transaction to another transaction is known as schedule. Schedule का मतलब ये है कि तुम्हारा एक ट्रांजैक्शन से अनदर ट्रांजैक्शन में जो भी ऑपरेशंस परफॉर्म हो रहे हैं वो कहलाएगा अपना शेड्यूल्स, ठीक है। अब ये बेसिकली दो तरीके के होते हैं, एक होता है serial schedule, दूसरा होता है non serial schedule. Non serial schedule को हम बोलते हैं कॉन्करेंट schedule, ठीक है। कॉन्करेंट schedule का मतलब क्या होता है अभी समझाते हैं आपको, और सीरियलाइजेबल क्या होता है वो भी समझाएंगे। देखा जाए schedule तीन तरीके का, एक साइड से कहो नहीं होता है, दो ही तरीके का होता है, ठीक है। एक होता है सीरियल, दूसरा होता है नॉन सीरियल। अब सीरियल में क्या होता है, सीरियल scheduling में जितनी भी ट्रांजेक्शन है, मान लो इतने सारे ट्रांजेक्शन है, चार ट्रांजेक्शन है आपके पास, suppose this is your T one, T two, T three and T four, ठीक है। ये पहला ट्रांजेक्शन है, दो लोगों के बीच में हो रहा है सारे ट्रांजेक्शन्स, ठीक है। ट्रांजेक्शन मेरे ख्याल से सभी को पता होगा, ऑलरेडी वीडियो है तो चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो ये सब ट्रांजेक्शन्स हैं चार टाइप के। अब सीरियलाइजेशन में क्या होता है, सीरियल scheduling में, serial schedule में कि एक ट्रांजेक्शन एक ही बार होगा, फिर ये ख़त्म होने के बाद दूसरा ट्रांजेक्शन होगा, मतलब सीरियल वाइज चलेंगे, जो पहले होगा वो पूरा ख़त्म होने के बाद दूसरा चलेगा, दूसरा ख़त्म पूरा हो गया तो तीसरा चलेगा, तीसरा ख़त्म हो गया तो चौथा चलेगा। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम में आप सभी को पता होगा scheduling सिम है ना, scheduling टर्म आपने पढ़ा होगा, सीपीयू scheduling, तो वही उसी टाइप का है। तो यहाँ पे ऑपरेशन जो भी हैं वो रीड हैं, राइट ऑपरेशंस हैं, अपडेट ऑपरेशंस, मतलब वही होता है ना, रीड कर लिया, राइट कर लिया, डिडक्ट कर लिया अमाउंट ट्रांजेक्शन में, यही ऑपरेशंस परफॉर्म होते हैं। तो भाई उससे अगर टी वन चल रहा है तो टी वन जब तक कंप्लीट नहीं होगा टी टू के अंदर अपन नहीं जाएंगे। तो सीरियलाइजेशन, सीरियल ऑपरेशन ये होता है अपना सीरियल scheduling में, ठीक है। अब अपन बात करते हैं नॉन सीरियल या फिर कॉन्करेंट। कॉन्करेंट एग्जीक्यूशन में क्या होता है, कॉन्करेंट schedule में क्या होता है, कॉन्करेंट schedule या non serial schedule में क्या होता है, जितने भी ऑपरेशन है वो ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा काम कर देते हैं, मतलब किसी को भी रेस्ट करने के लिए ऐसे ज़रूरी नहीं है। कुछ टाइम तक ये schedule, ये ट्रांजैक्शन चलेगा, कुछ टाइम तक ये चलेगा, कुछ उसके बाद ये चलेगा, उसके बाद फोर्थ वाला चलेगा। मतलब ये है कि कोई भी ट्रांजैक्शन रेस्ट में नहीं रहता, ठीक है। ऑपरेशंस परफॉर्म होते रहते हैं लगातार, तो वो क्या लगेगा कॉन्करेंट। कॉन्करेंट मतलब कि कोई भी schedule जो है, आ, कोई भी ट्रांजैक्शन जो है, ठीक है, उनको ज़्यादा टाइम नहीं रहेगा, मिक्स ट्रांजैक्शंस होते रहेंगे, ठीक है। अगर टी वन का हुआ देन टी टू का थोड़ी देर बाद हो जाएगा, मतलब भले टी वन एंड हो या ना हो, ठीक है। इसमें क्या, इसका फ़ायदे भी बहुत सारे हैं, नुकसान भी बहुत सारे हैं। फ़ायदे तो पहले ये हैं कि तुम्हारा number of, number of transaction per minute time, per unit time जो है वो बढ़ जाएगा, मतलब ट्रांजैक्शन बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। दूसरी बात यह है कि कोई भी ट्रांजैक्शन मान लो अगर टी वन बहुत बड़ा था, है ना, टी वन ट्रांजैक्शन बहुत बड़ा है, टी टू ट्रांजैक्शन छोटा है, टी थ्री और भी छोटा है, मान लो तीन ट्रांजैक्शन है, तो ये अगर हम सीरियल से चलते हैं ना, serial schedule से चलते हैं, ये इसको कंप्लीट होने में मान लो दो मिनट लग रहे हैं, इनको कंप्लीट होने में एक मिनट, इसको पचास सेकंड। तो मान लो अब ये इसको पूरा कंप्लीट होने के लिए दो मिनट, इसको एक मिनट और इसको पचास सेकंड, तो टोटल पूरे टी थ्री को कंप्लीट होने के लिए कितने लग गए, तीन मिनट पचास सेकंड। बट यहाँ पे क्या होगा, अगर हम बात करें नॉन सीरियल जो कि कॉन्करेंट schedule है, तो इसमें क्या होगा कि इसका कुछ मिनट यहाँ पे एक दो मिनट है तो मान लो एक मिनट चल गया, फिर एक मिनट में ये पूरा ही ख़त्म हो गया, तो एक ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाएगा, दूसरा भी हो जाएगा और तीसरे के लिए आधा बचा रहेगा। तो इस मतलब number of inputs, number of transaction बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बढ़ाने के लिए काम करते हैं कॉन्करेंट या फिर नॉन serial schedule का, समझ गए। बट इसका लॉस भी है, इसका लॉस ये है कि यहाँ पे एरर होने के चांसेस हैं, यहाँ पे जो भी डेटाबेस में डेटाज हैं उसमें एरर होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो इसके एडवांटेज भी हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, ठीक है। अभी समझेंगे और अच्छी तरीके से। फिर यहाँ पे एक और टर्म लिखा है सीरियलाइजेबल। सीरियलाइजेबल क्या होता है, सीरियलाइजेबल की बात करूँ कि जिसमें ये दोनों सीरियल और नॉन सीरियल, इन दोनों का जो डेटा है, फाइनल आउटपुट जो है वो अगर सेम आ जाता है, वो अगर सेम आ जाता है तो वो कहलाता है सीरियलाइजेबल, ठीक है, वो कहलाएगा सीरियलाइजेबल schedule, ठीक है। तो I think समझ में आ गया होगा शॉर्ट शॉर्ट में। अब एक बार serial schedule क्या होता है वो डिस्कस करते हैं अच्छे से। Serial schedule is a type of schedule which one transaction is completely execute. मैंने बोला था ना जब तक पहला ट्रांजेक्शन कंप्लीट नहीं होगा तब तक दूसरे ट्रांजेक्शन में बात आएगी ही नहीं, दूसरे ऑपरेशन परफॉर्म होंगे नहीं दूसरे ट्रांजेक्शन के लिए। तो पहले टी वन आया तो टी वन ट्रांजेक्शन पूरा कंप्लीट होगा, then T to के बारे में बात होगी। एक बार डेफिनेशन कंप्लीट देखते हैं। The serial schedule is a type of schedule where one transaction is executed completely before starting the another transaction. In the serial schedule, when the first transaction complete its cycle, then the next transaction is executed. वही कहने की बात है, जब तक अपना पहला ट्रांजेक्शन कंप्लीट नहीं होता तब तक दूसरा नहीं आएगा। अगर पहला कंप्लीट हो जाता है then T to की बारी आएगी, and same for other transactions, ठीक है। एग्जाम्पल दे रखा है, आराम से स्क्रीनशॉट लेके भाई पढ़ना शुरू कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। दो ट्रांजेक्शन सपोज किए इन्होंने और इसका एग्जाम्पल मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। ये आप लोग देख रहे हो, ये जो schedule ए है वो कौन सा schedule है, वो है भैया serial schedule, ठीक है, serial schedule है, एस एस हो गया। अब इसमें कैसे पहचान रहे हैं हम एस एस हो गया, देखो पहला ट्रांजेक्शन है जिसमें अपन रीड कर रहे हैं ए को, ए में चेंज कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं ए को, रीड कर रहे हैं बी को, बी में चेंज कर रहे हैं और राइट कर दिए बी को। तो यहाँ पे देख रहे हो पूरा एक ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया ना। अब ट्रांजेक्शन टी वन में कुछ बचा है क्या, नहीं बचा। ट्रांजेक्शन टी वन यहाँ पे अब ख़त्म हो गया। यहाँ पे जब ख़त्म हो गया उसके बाद ही टी टू रीड हो रहा है, ऐसा नहीं कि टी टू बीच में भी आ गया, ऐसा तो नहीं हुआ। मतलब कहने का मतलब ये है कि जब तक पूरा एक ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाता है, है ना, ये पूरा यहाँ तक इस टाइम पे ख़त्म हो गया, इस टाइम पे ये ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो गया टी वन, तो उसके बाद ही अब टी टू यहाँ से चालू हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया, serial schedule एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। इसके और एग्जाम्पल एक और है, यहाँ पे देखो टी टू पहले आ गया होगा तो टी टू यहाँ पे ख़त्म हो गया, है ना। Then इस लाइन के बाद टी टू खत्म हो गया, फिर टी वन चल गया। तो this is your serial schedule. मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, कोई बड़ी चीज़ नहीं है, रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सी बात है। serial schedule मतलब लाइन वाइज लाइन ट्रांजैक्शंस होंगे, जो ट्रांजैक्शन पहले आएगा वो पहले चल जाएगा और जब तक वो कंप्लीट नहीं होता दूसरा ट्रांजैक्शन की बारी नहीं आएगी, ठीक है। इससे थोड़ा टाइम जो है वो दूसरे ट्रांजैक्शन को ज़्यादा लग सकता है, वेटिंग टाइम, ठीक है। तो ये उसके डिमेरिट्स हो गए। फिर non serial schedule जिसको कॉन्करेंट schedule कहते हैं, तो कॉन्करेंट schedule में यहाँ पे अपना जो आउटपुट है वो हमेशा सही हो इस बात की गारंटी नहीं है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप लोग समझदार हैं, क्योंकि इसमें क्या होगा कि आधा आधा एग्जीक्यूशन हो जाएगा, आधा आधा एग्जीक्यूशन होने के कारण क्या गलती हो सकती है, ठीक है। इसके एग्जांपल दिखा दूँ आप लोगों को, डेफिनेशन देख लेते हैं। If interleaving of operation is allowed then there will be a no non serial schedule, ठीक है। जब भी इंटरलीविंग ऑपरेशंस होंगे, मतलब जहाँ पे भी आपके ऑपरेशंस अलग-अलग होंगे वहाँ पे non serial schedule या फिर जहाँ अलग-अलग ट्रांजैक्शंस में एट अ टाइम अलग-अलग चीज़ें हो रही होंगी। जैसे मैंने बोला टी वन अगर बहुत बड़ा है ट्रांजैक्शन आपका और पहले वो आया है तो टी वन जो है वो कंप्लीट होगा, है ना, तो टी वन कंप्लीट हो जाएगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। मान लो टी वन इतना कंप्लीट हुआ और इस टाइम बाद टी टू एग्जीक्यूट हो गया यहाँ से, फिर टी टू यहाँ पे रुक गया, फिर टी वन एग्जीक्यूट हो गया, इस टाइम बाद फिर से टी टू कंप्लीट हो गया, टी टू कंप्लीट हो गया तो इस टाइम बाद टी वन भी कंप्लीट हो गया। तो मतलब ब्रेक कर करके ट्रांजेक्शन्स हो सकते हैं इस सीरियल नॉन सीरियल में, ठीक है, जिसको कॉन्करेंट भी कहते हैं। इट में it contain may many possible orders in which the system can execute individual operation of the transaction, obvious ही बात है, ठीक है। तो अब आप schedule का जो डायग्राम यहाँ पे लिखा हुआ है वो देख लेते हैं। इसमें मैंने बोला ना कंप्लीट टी वन हुआ कि एक ही बारे में ख़त्म नहीं हुआ, ब्रेक्स देखो यहाँ पे तीन ब्रेक्स में ख़त्म हो रहा है टी वन, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा था, टी वन जहाँ यहाँ पे पहले टी टू पूरा ख़त्म हो गया इकट्ठा, फिर यहाँ पे टी वन ख़त्म हो गया, तो ये serial schedule हो गया। अब नॉन सीरियल में क्या होता है, ब्रेक हो होके ख़त्म होते हैं, टाइम कुछ टाइम लिमिट होती है उस टाइम तक वो ख़त्म होते हैं ना, नॉन सीरियल एन एस। तो non serial schedule में क्या होता है कि पहले टी वन कुछ सेकेंड चला, फिर टी टू चल गया, फिर टी टू यहाँ पे ख़त्म हुआ तो टी वन फिर से चल गया, फिर टी वन यहाँ पे ख़त्म हुआ तो टी टू कंप्लीट हो गया, टी टू कंप्लीट हो गया तो टी वन भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो एग्जाम्पल हो गया अपना नॉन सीरियल scheduling का, एन एस एस, है ना। तो नॉन सीरियल scheduling का एक और एग्जाम्पल देख लो भाई। एक और एग्जाम्पल ये है कि पहले टी वन इतना ख़त्म हो गया, इतने में टी टू पूरा कंप्लीट भी हो गया और टी वन भी यहाँ पे फिर उसके बाद कंप्लीट हो गया। तो मेरे ख्याल से आप लोग समझदार हैं, आप लोग को समझ में आ गया भैया कि serial schedule और non serial schedule क्या होता है। अब जो लास्ट टर्म है सीरियलाइजेबल, सीरियलाइजेबल क्या होता है, जहाँ पे सीरियलाइजेबल, ठीक है, जहाँ पर यहाँ पर दोनों, मतलब दोनों कौन कौन से, serial schedule और non serial schedule, serial schedule और non serial schedule, अगर दोनों का आउटपुट सेम आ जाता है, दोनों का आउटपुट सेम आ जाता है, दोनों का वैल्यू सेम आ जाता है दोनों ट्रांजेक्शन्स का, तो इट मीन्स कि ये सीरियलाइजेबल है। The serializability of the schedule is to find non serial schedule, देखो is to find non serial schedule that allow transaction to execute concurrently without interfering with another one another, ठीक है।
It identified which schedule are correct. देखो schedule correct when execution of the transaction have interleaving on their operations. बात यह है कि देखो नॉन सीरियल शेड्यूल्स जो हैं इनका ऑपरेशंस का जो आउटपुट होने, ऑपरेशंस जब कंप्लीट होंगे, जब अपने को फाइनल ट्रांजेक्शन कंप्लीट हो जाएगा, तो इसमें आउटपुट हर बार सही आने के चांसेस नहीं होते नॉन सीरियल schedule में, क्योंकि कुछ कुछ ब्रेक ब्रेक हो हो के होते हैं। अगर ये करेक्ट आ जाता है सीरियल के बराबर, ठीक है, क्योंकि नॉन सीरियल सीरियल के बराबर अगर आउटपुट बन जाता है तो वो कहलाएगा सीरियलाइजेबल। मैंने आपको बता दिया। Non serial schedule will be serializable if the result is equal to the result of the serial transaction, ठीक है। जो भी नॉन सीरियल schedule है उनका जो फाइनल आउटपुट है वो अगर serial schedule के इक्वल आ जाता है तो उस कंडीशन पे अपन क्या बोलते हैं कि ये सीरियलाइजेबल schedule हो गया। आई थिंक समझदार हो, ख़त्म, ठीक है, ख़त्म हो गई तीनों चीज़ें। इंपॉर्टेंट थी भाई, इसीलिए बताया गया है। तो फिलहाल समझदार हो आप लोग, तो मेरे ख्याल से पढ़ रहे होंगे। जिन्होंने भी इसके ऊपर वाले टॉपिक्स नहीं देखे true Engineer चैनल के, तो भैया जाके देख लेना। DBMS के इंपॉर्टेंट सारे बहुत सारे टॉपिक्स डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, प्लेलिस्ट चेक कर लेना। बाय।